अगर यह चीज अल्रीड बना हुआ हम इसको मिर्यर करना है अगर जाके हम इसको क्रेट करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा तो टाइम बचाने के लिए हम क्या करेंगे mirror करेंगे, तो mirror के लिए ये वाला icon use करना है, home के अंदर जाके modify के अंदर जाके home tab, then modify panel, then mirror click करने के बाद, select object इधर क्या लिखा है, select object तो object को select कर लो ठीक है, फिर इसके बाद क्या करना है enter करना है ठीक है, उसके लिए क्या है mirror करोगे तो mirror mirror तो होना चाहिए, mirror का कुछ reference line देना पड़ेगा mirror नहीं रहेगा, imaginary एक line डालना पड़ेगा अगर आप इधर चाहिए, तो इधर एक mirror रहेगा, अगर आपको नीचे चाहिए, तो इधर mirror करोगे ये देख लो, कर दिया तो में, और ये source object ये है, मुझे उसको रखना है ठीक है, I don't want to erase तो no, अगर उसको erase करना है, तो yes करना पड़ेगा वो भी मैं दिखाता हूँ, तो shortcut command क्या है, mi select object अभी मैं reference नीचे रखूँगा, ठीक है और मुझे source delete करना है, तो ये इस कर दूँगा, तो delete हो जाएगा, ये mirror, that's it ठीक है, तो mirror करना बहुत ही easy है, आपको कहीं पर reference देना है mirror का मतलब क्या है, कोई चीज रहेगा, imaginary, आपको starting में थोड़ा मुस्किल होगा, कुछ करने में, mirror line डालने में, तो आपको क्या करना है simple, for example, मुझे easy करने के लिए, आप एक line डाल कर रख दीजे पहले, कहां आपको mirror करना है, ठीक है, तो जब आप command, command डालोगे ना, दिखा देता हम आपको for example, मैं mirror mi command डाल दिया मैंने तो select object आपको imaginary imaginary एक line डोड़ा करना है, तो अगर starting में आपको पता नहीं है, तो एक line पहले से डाल कर रखिये और उसको use किजे तो हो गया अगर अप confident हो, तो directly आप डाल सकते हो, आप डाल सकते हो, वो practice होने के बाद ही, आपको easily समझ में आ जाएगा, कैसे उसको करना है, राइट so, thank you for watching this video, I hope कि आपको mirror कैसे करना है, पता लग गया होगा like and subscribe my channel, hit the bell icon so that you get the updated notification of the upcoming videos, thank you for watching this video take care